Hi friends! आज के वीडियो में हम बात करने बाले हैं पिगोभियान टैक्स के बारे में हाला कि इस टॉपिक में वीडियो बारने का मेरा कोई प्लैन तो नहीं था लेकिन पढ़ते पढ़ते ये टॉपिक मेरे सामने आया और आज तक मुझे पता ही नहीं था ऐसा भी एक tax है तो मुझे लगा ऐसे बहुत सरे लोग हो सकते हैं जो इस tax के बारे में नहीं जानते होंगे तो इस बारे में एक वीडियो बढ़ाना तो बनता है तो चलिए जान लेते हैं क्या है पिगोभियान tax वीडियो को एक example से शुरू करते हैं मान लिजिये मैं ओट कर रहा हूँ station में train आने का और इसी बीच एक इंसान आया जो दुकान से जा की एक cigarette खरीदा और आके मेरे सामने smoke करने लगा मैं smoke नहीं करता लेकिन क्योंकि वो मेरे सामने आके smoke करना शुरू कर दिये तो उनके पास रहने से मैं भी passive smoker बन गया अब मैं smoke नहीं करता लेकिन उनके फैलाए हुए धुये से मेरा lungs को लुकसान पहुच रहा है तो ये देखके मुझे लगा अरे भाई ये क्या हो रहा है मैं तो smoke नहीं करता लेकिन इनके फैलाएं हुए धुआ से मुझे cancer हो सकता है ये तो गलत बात है तो मैं सोचूँगा मुझे इसके बारे में कुछ करना होगा तो मैं चला गिया government के पास और government को जाके कहा कि आप जरा इस बात पर गौर कीजिए यहाँ पर लोग आके रास्ते पर smoke कर रहा है और मेरे जैसे इनसान जो कभी smoke आज तक किया ही नहीं है उन लोगों के बज़े से उन्हें भी lungs cancer हो रहा है ये तो गलत बात है तो सरकार बुलेगा तो मैं क्या कर सकता हो इस बारे में तो मैं कहूंगा आप tax लगाए tax के पैसो से आप hospital बनाएए और free में मरीजो का इलाज करवाईए तब ही हमें justice मिलेगा तो सरकार कहेगा ठीक है मैं वो सारे हजादस product के ऊपर tax लगा दूँगा जो कि एक company produce करता है और उसके consumer उसे consume करता है और इन दोनों के काम के वज़े से पूरा society को उसका effect जहलना पड़ता है यही है पिगोभियान tax इसका सबसे अच्छा example है carbon tax जैसे कि बहुत सारा गारिया हम खरीद लेते हैं और गारी खरीदने के बाद हम रस्ते पर चलाते हैं उसमें से pollution निकलता है और ऐसे हमारे देश में बहुत सारे नगरिक है जिनके पास गारी नहीं है वो लोग cycle चलाते हैं वो लोग तो गारी नहीं चला रहे हैं लेकिन हमारे फैलाए हुए धुए से उनका लुकसान हो रहा है इसलिए government carbon tax लेता है और इससे environment को अच्छा करने के कोशिश करता है तो बस एही था एक छोटा सा वीडियो इस topic पे आपको वीडियो कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताईए और आगे आप ऐसा वीडियो देखना चाहते हैं या नहीं वो भी बताईए और अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए अपने फ्रेंस और फैमिली के साथ और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल बला आइकन पे ज़रूर क्लिक करना इससे जब भी मैंने कोई वीडियो अप्लोड करूँगा आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा फाइनली थैंक्स फर वाचिंग